आज ये वीडियो इंडस्ट्री में वर्क कर रहे लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम प्रैक्टिकली बात करने वाले हैं कि अगर कहीं पर इंडस्ट्री में आपने मोटर को कनेक्ट कर रखा है तो आप कैसे पता करोगे कि उस मोटर पर जो लोड जोड़ रखा है आपने वो कहीं ज्यादा तो नहीं है। इसका मतलब यह है दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है कि हर मोटर की एक कैपेसिटी होती है कि कोई पांच किलोवाट की मोटर है, कोई हमारी दस किलोवाट की मोटर है, तो दस किलोवाट की मोटर पे मैं दस किलोवाट जितने ही लोड को जोड़ सकता हूँ। अगर मैं ज्यादा लोड को इस मोटर पे जोड़ दूंगा तो हमारी मोटर खराब हो जाएगी। तो यही चीज हम कैसे पता करें कि मोटर पर जो लोड जुड़ा हुआ है वो ज्यादा तो नहीं है, वही आज के छोटे से वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो बिना ज्यादा देर करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मोटर हमारी Overload की कंडीशन में है या हमने उस पर नॉर्मल लोड को चला रखा है, वो पता करने के कई सारे मेथड होते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको सबसे सिंपल दो मेथड बताऊंगा जिनकी मदद लेकर कोई भी आसानी से मोटर पर कितना लोड कनेक्ट है वो पता कर सकता है। दोस्तों इसमें सबसे पहला मेथड है वो होता है दोस्तों हमारे टैकोमीटर की मदद से मोटर के लोड को check करना। दोस्तों टैकोमीटर क्या होता है, तो टैकोमीटर एक डिवाइस होता है जिसकी मदद से आप आपकी जो मोटर है इस मोटर के आरपीएम पता कर सकते हो। मतलब कि हमारा जो मोटर का रोटर है, जो हमारी इसकी शाफ्ट है, वह शाफ्ट एक मिनट में कितने राउंड काट रही है वो आप आसानी से टैकोमीटर की मदद से पता कर सकते हो। अब आप बोलेंगे कि अगर मुझे मेरे रोटर के आरपीएम पता चल जाएंगे, इससे कैसे पता चलेगा कि मोटर नॉर्मल लोड की कंडीशन में Overload की कंडीशन में है। तो दोस्तों देखिए, अगर आप आपकी मोटर की नेम प्लेट को देखते हो तो सभी मोटर की नेम प्लेट पर एक आरपीएम वैल्यू लिखी होती है। वो आरपीएम वैल्यू जो होती है वो आपका जो रोटर है, जो शाफ्ट है, उसी के आरपीएम को बताती है। जैसे कि किसी मोटर पर आपको तेरह सौ आरपीएम देखने को मिलेंगे, किसी मोटर पर आपको अट्ठाईस सौ उनतीस सौ आरपीएम देखने को मिलेंगे। तो अब आपको देखना है कि आपकी जो मोटर की नेम प्लेट पर आरपीएम जो लिखे हुए हैं उतने ही आरपीएम पर आपका रोटर घूम रहा है या नहीं घूम रहा। क्योंकि दोस्तों अगर Overload की कंडीशन आती है, मतलब कि मेरी पांच किलोवाट की मोटर पे मैं दस किलोवाट की मोटर जितना लोड को कनेक्ट कर देता हूँ, तो उस केस में क्या होता है, मेरा जो शाफ्ट है, जो रोटर है, उसके आरपीएम कम हो जाते हैं। तो आपको देखना है कि जो नेम प्लेट पर जितने आरपीएम लिखे हैं, जैसे कि तेरह सौ आरपीएम लिखे हैं, तो हमारी मोटर बारह सौ पचास से तेरह सौ आरपीएम के बीच में ही घूम रही है। अगर कम घूम रही है तो इससे आपको साफ पता चल रहा है कि आपकी मोटर पर आपने ज्यादा लोड को जोड़ रखा है। इसके बाद में दोस्तों हम दूसरे मेथड पे आते हैं। यह जो सेकंड मेथड है, यह सेकंड मेथड काफी ज्यादा सही है। इसके लिए आपको कोई भी टैकोमीटर की भी आवश्यकता नहीं रहेगी। आपको सिंपली आपके मोटर का एम्पियर, कितने आपकी मोटर एम्पियर ले रही है, साथ ही साथ आपने आपकी मोटर में कितने वोल्टेज दे रखे हैं, ये दोनों चीज आपको पता होनी चाहिए, जिसकी मदद से आप आपकी मोटर पर कितना लोड कनेक्ट है वो पता कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, कई सारे लोग यह सोचते हैं कि हमारी मोटर पे जो फुल लोड करंट लिखा है, जो एफएलसी लिखा है, उस एफएलसी को check करके हम मोटर के Overload को पता कर सकते हैं। जैसे कि आपकी मोटर की नेम प्लेट पर बारह एम्पियर एफएलसी लिखा है, फुल लोड एम्पियर जो लिखा है, फुल लोड करंट जो लिखा हुआ है वो बारह एम्पियर लिखा है। अब अगर मोटर तेरह एम्पियर लेने लग गई तो वो सोचेंगे कि इस मोटर पर हमारा ज्यादा लोड कनेक्ट है। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे आप कभी भी मोटर के फुल लोड करंट को नहीं पता कर सकते। इसके पीछे का रीजन सिंपल सा है, क्योंकि जैसा कि हम सभी को पता है कई बार जो वोल्टेज है वो वोल्टेज कम भी आ जाता है और कई बार वोल्टेज हमारे ज्यादा भी आ जाते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर मैं आपको उदाहरण से बताऊं तो मान लीजिए कि एक पांच किलोवाट की मोटर है। अब इस पांच किलोवाट की मोटर को जब हम चार सौ बीस, चार 430 वोल्टेज देते हो तो इस केस में यह 10 एम्पियर के आसपास ही करंट लेगी। लेकिन सेम इसी मोटर को अगर आप 390 के आसपास वोल्टेज देते हो तो यही 5 किलोवाट की मोटर हमारी 12-13 एम्पियर करंट ले रही होगी। तो दोस्तों हमारी जो करंट होता है वह करंट हमारे वोल्टेज के हिसाब से कम ज्यादा हो जाता है। अभी तो हमने सिर्फ 5 किलोवाट की बात करी, अगर हमारी मोटर बड़ी है 20 किलोवाट की तो वहां पर जो डिफरेंस है वो हमारा 5 से 7 एम्पियर का भी डिफरेंस आ जाता है। तो हमारे मोटर के एम्पियर को check करके उसकी Overload की कंडीशन पता करना थोड़ा सा गलत हो जाता है। वैसे ये पूरी तरीके से गलत नहीं है। अगर आपको पता है कि आपके जो वोल्टेज है वह बिल्कुल स्टेबल 415 420 के आसपास ही है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो उस केस में आप एम्पियर की मदद से भी उसकी Overload कैपेसिटी पता कर सकते हो। लेकिन अगर आप बिल्कुल प्रॉपर तरीके की बात करें तो प्रॉपर तरीका जो होना चाहिए वो होना चाहिए कि आप आपकी मोटर कितने एम्पियर ले रही है वो लेके आओ, साथ ही साथ अभी उस मोटर में कितने वोल्टेज आ रहे हैं आप वो पता करो, और इन दोनों को पता करने के बाद में आप आपकी मोटर की एक्चुअल पावर अभी कितनी है वो आप पता कर पाओगे। जैसे कि उदाहरण मान लेते हैं कि आपकी जो मोटर है वह 15 एम्पियर करंट ले रही है और आप check करके आए कि उसके जो वोल्टेज है, जो हम उस समय वोल्टेज दे रहे हैं वो 415 वोल्टेज है। तो अब आपको देखना है कि इस दोनों के हिसाब से 15 एम्पियर और 415 वोल्टेज हिसाब से इस मोटर के एचपी या किलोवाट कितने हुए। तो ये पता करना काफी ज्यादा सिंपल है। इसका एक फॉर्मूला होता है कि आपको आपकी मोटर के एम्पियर पता होनी चाहिए, साथ ही साथ वह मोटर कितने वोल्टेज पे चल रही है वो पता होना चाहिए। इसके अलावा मोटर की एफिशिएंसी और पावर फैक्टर कितना है वो आपको पता होना चाहिए। और बाद में अगर आप मोटर के एचपी निकाल रहे हो तो इस समय आप 746 से डिवाइड करेंगे, लेकिन अगर आप किलोवाट निकाल रहे हैं तो आप 746 की जगह यहाँ पे 1000 से डिवाइड कर देंगे। इसको अभी हम practical तरीके से समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे हमने उदाहरण लिया कि हमारी एक मोटर है जो कि 15 एम्पियर करंट ले रही है, इसके साथ में जो वोल्टेज है वो है 415। अभी हमारी ये थ्री फेज की मोटर है तो यहाँ पर हम 415 के साथ में रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे। रूट थ्री की वैल्यू सिंपल सी है हमारी 1.732। इसके साथ में हम मल्टीप्लाई करेंगे हमारी मोटर का पावर फैक्टर, जो कि हम मान लेते हैं कि ये 0.9 पावर फैक्टर की मोटर है और साथ ही साथ एफिशिएंसी भी हम इसकी 0.9 मान लेते हैं उदाहरण के लिए। और इसके बाद में हम इन सभी को मल्टीप्लाई करके अगर हम एचपी निकाल रहे हैं तो हम 746 का डिवाइड कर देंगे। तो अगर मैं इन सभी को मल्टीप्लाई करता हूं तो यहाँ पे जो वैल्यू आती है वो आती है 8733 और नीचे मेरे को डिवाइड करना है 746 का। और आखिरी में जैसे हम इन दोनों को डिवाइड करते हैं तो हमारे पास में फाइनल जो आंसर आता है वो आता है 11.70 एचपी। तो इससे हमें क्या पता चला, तो इससे आपको आसानी से क्लियर हो जाता है कि आपकी मोटर ज्यादा लोड पर है या नहीं। वो कैसे पता चलेगा, तो मान लेते हैं कि आप जो मोटर लेके आए वो 10 एचपी की मोटर लेके आए, तो आप मोटर तो 10 एचपी की लेकर आए थे, लेकिन अभी जब हमने उसको कैलकुलेट करा तो यहाँ पे जो कैलकुलेशन आई इससे हमें साफ पता चल रहा है कि मोटर जो अभी पावर ले रही है वो 11.70 एचपी मतलब लगभग 12 एचपी के आसपास पावर ड्रॉ कर रही है। तो इससे तो हमें साफ पता चल रहा है कि अभी जो मोटर है हमारी ये Overload की कंडीशन में है और Overload भी कितना हुआ, ये लगभग 20% के आसपास हमारी motor Overload की कंडीशन में है। इसी तरह दोस्तों अगर आपको एचपी नहीं पता आपकी मोटर के, तो आपको सिंपल सा सिर्फ यहाँ पे 746 की जगह 1000 का डिवाइड कर देना है। फॉर्मूला पूरा का पूरा सेम रहेगा, current into voltage into one point seven three रूट थ्री की value into power factor into F S N C. और अगर आपको एचपी पता करना है तो आप सात सौ छियालीस का डिवाइड करेंगे और अगर आपको किलोवाट पता करना है तो आप एक हज़ार का डिवाइड करेंगे। तो दोस्तों अब अगर मैं सेम इसी कैलकुलेशन के साथ में किलोवाट निकालता हूं तो मेरे सामने आठ हज़ार सात सौ तैंतीस डिवाइड बाय एक हज़ार होता है। तो यहाँ पे जो किलोवाट की वैल्यू आती है वो आती है एट पॉइंट सेवन जीरो किलोवाट। तो अभी इससे मुझे पता चल गया मेरी मोटर अभी के समय एट पॉइंट सेवन जीरो किलोवाट की कंजप्शन कर रही है। तो दोस्तों यह दो मेथड है जिनकी मदद से आप आसानी से मोटर लोड की कंडीशन में या नहीं पता कर सकते हो। पहला हो गया हमारा टेकोमीटर की मदद से आरपीएम को check करके, और दूसरा मेथड हो गया हमारी मोटर अभी कितने करंट एचपी या किलोवाट पे चल रही है वो आप पता करके। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके अभी भी इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़े कोई सवाल रह गए हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो सब पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।